नमस्कार मैं हूँ आपकी साथ जानगी आदोर आप देख रहे हैं चलिए बिवंडी के नारपोली पूल स्टेशन में आज़ित प्रेस कॉंफरेंस में DCP राजकुमार शिंदे ने बताया कि लॉकडाउन के दोरान 9 जुलाई 2020 को स्थानिय ओवली गाओं के सागर कॉंपलेक्स में इस्थित ब्लू लाइन लॉजिस्टिक एंड एल एल पी कंपनी के वियर हाउस में लोहे का पत्रा काट कर अग्याद चोर घुसकर माइक्रो मैक्स कंपनी का लैपटॉप, हेड़फोन, पावर बैंक, बैटरी वा टैप चुरा कर फरार हो गए थे जिसकी कीमत 11,95,184 रुपए थी बता दें कि इस बड़ी चोरी के बाद नारपोली पुलिस ने अग्याद चोरो पर सियार नमबर 352 में आईपीसी की धारा 454,457 वा 380 के तहत के इस दर्जकर आरोफी की तलाश शुरू कर दी थी पत्रकार परिसत के दोरान DCP राजगमार शिंदे ने बताया कि इसी दर्म्यान थाने के नगरपुलिस स्टेशन की हद में एक व्यक्ति के पास से 6 लॉप्टाउप बरामध हुए हैं जिसके बाद सहायक आयोक्ति नितिन कॉसडीकर नारपुली पुलिस स्टेशन के सीनियर पी आई मालोजी शिंदे के मार्गदर्शन में जाच पतक ने जब आरोपी को पकड़ कर कड़ाई से पूस्ताच की तो उक्ति चोरी की घटनाओं से परदा उठ गया डीसीपी शिंदे ने बताया कि आरोपी का नाम आलाम मंटु शेक है जो की जारखन का रहने वाला है जिन पर मुंबई वा थाने में कई बड़ी चोरी का मामला दर्ज है उनके पास से पुलिस ने 8,34,000 का चोरी का सामान बरामत किया है डीसीपी ने बताया कि इस चोरी की घटना को तीन लोगों ने मिलकर अन्जाम दिया था दो अन्य की तलास जारी है और जल्द ही इस मामले में बागे के आरोपियों को हिरासत में ले लिया जाएगा वे चोरी करके वहां से लेप्टाप, मोबाइल फोन्स, हेट फोन्स और बाकी इलेक्रोनिक साहित्य चोरी किया और वो साहित्य जारकन, यूपी, नेपाल यहां वे बेचने वाले थे लेकिन नारपोली पॉलिस्टेशन के इन्वेस्टिकेशन कीम को दैसे दैसे क्लिव मिल गया वैसे आज तक उसमें दो आरोपिय आरेस्ट किया है और उतना मुद्यमाल फोरी हुआ था वो पूरा हस्तगत किया गया है जिसमें और भी दो तीन आरोपी बुनी की संभवना है अल फिरियत की अनुसर गैरा लाग फिचनो हजर का था लेकिन अब तक आठ लाग चल्किस हजार रुपय का मुद्यमाल हस्तगत किया गया है जिसमें मोबाइल्स है लैप्टॉप्स है है हेड़फोन, पावरबैंक, बैटरी, टैब, इनका समाज, इसकेशन में यह सामने आया है कि यह शोरी करके जारगन, यूपी और नेपाल बार्डर के भाहर भी बेचने वाले थे यही अभी तक सामने तो यहीं थे हमारे आचल्छास पोड़स तरहें अब रोख ले देख झाले कि यहीं एचल्छास पार्डर कोड़स